जय हिंद साथियों। साथियों, आज का जो क्लास होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगा। साथियों, आज चैप्टर जो होगा वो होगा नरमपंथी उग्रवादी चरण, ठीक है, जो होगा 1905 से 1917 ईस्वी में क्या क्या हुआ था, जितना भी सवाल होगा टोटल कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप वीडियो अंत तक देखिएगा, दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर और देखते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड कितना सवाल दिया गया है, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो देखिए साथियों, ये पहला सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान से देखिए। सवाल है साथियों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन 1905 से 1917 की अवधि को कहा जाता है। जब साथियों 1905 से 1917 के बीच जब भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन शुरू हुआ तो उस आंदोलन को क्या कहा जाता था? तो उग्रवादी चरण कहा जाता था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, और साथियों बता दें कि आप चैनल में नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा, और आप टेलीग्राम में नहीं जुड़े तो टेलीग्राम में जरूर से जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट है लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन के शासनकाल का सबसे मूर्खा मतलब मूर्खतापूर्ण कार्य जिसने उग्र राष्ट्रीयता को जन्म दिया क्या कहलाता था? तो 1905 का बंगाल विभाजन कहलाता था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, भारत में अग्र राष्ट्रीयता के जन्मदाता तथा निर्भयता से राष्ट्र की वेदना को प्रकट करने वाले प्रथम भारतीय जो थे वो कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक था, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष जो थी वो कौन थी? तो एनी बेसेंट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, वर्ष 1905 में बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों, ये पूछा गया सवाल है कि 1905 में जब बंगाल का विभाजन हो रहा था तो वायसराय वहाँ का कौन था? तो लॉर्ड कर्जन था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, गदर पार्टी के एक प्रमुख नेता जो थे वो कौन थे गदर पार्टी के? तो हरदल सॉरी हरदयाल था, करेक्ट हो जाएगा। कौन था गदर पार्टी का जो प्रमुख नेता? वो हरदयाल था, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे सवाल है, किसने गाड़ी पर एक मानकर बम फेंका था जिसमें सॉरी उसमें मुजफ्फरपुर के न्यायाधीश किंग्सफोर्ड की बैठक थी? जो गाड़ी में बम फेंका था वो उस समय जो था मुजफ्फरपुर न्यायाधीश किंग फोर्ट में बैठक थी, ठीक है। किंग्स फोर्ट जो बैठे नहीं थे, मतलब उस गाड़ी में बैठे हुए थे, ठीक है। और बम जो फेंका था वो किसने फेंका था? तो खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने फेंका था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, स्वराज मेरा जन्मसिद्धि जन्मसिद्धि अधिकार है और उसे मैं लेकर रहूंगा, यह किसने कहा था? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, मार्ले मिट्टो रिफार्स को किस वर्ष प्रस्तुत किया गया? तो 1909 में प्रस्तुत किया गया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सर्वग्राही नाम क्या था? तो मॉर्ले मिंटो सुधार था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, सांप्रदायिक निर्वाचन सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति का शुरुआत भारत के किसके द्वारा किया गया था? तो 1905 मॉर्गन मिट्टो रिफॉर्म के द्वारा किया गया था, करेक्ट हो जाएगा।
आगे सवाल है, भारत में गर्दम दलीय आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है साथियों, सवाल है कौन पहले एक क्रांतिकारी थे जो बाद में एक योगी और दार्शनिक बन गए? तो अरविंद घोष करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, वर्ष 1909 में मैडम भीखाजी रुस्तम कामा पेरिस में कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित करती थी? तो पैट्रियट करेक्ट हो जाएगा। कौन करती थी? पैट्रियट, करेक्ट। नेक्स्ट सवाल है साथियों, भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष में हुआ था? तो 1906 में हुआ था, करेक्ट हो जाएगा। मुस्लिम लीग की स्थापना बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये पूछता ही रहता है, ठीक है, कि मुस्लिम लीग का स्थापना किस वर्ष हुआ है? तो 1906 में हुआ है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है साथियों कि 1916 में मद्रास में होम रूल मूवमेंट के प्रवर्तक जो था वो कौन था? तो एनी बेसेंट था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, बंगाल गंगाधर तिलक द्वारा शुरू किया गया जो साप्ताहिक पत्रिका कौन सी थी? तो केसरी था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है साथियों, शेर ए पंजाब किसका उपनाम है? तो लाला लाजपत राय का शेर ए पंजाब उपनाम था, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, भारतीय इतिहास में, भारतीय इतिहास में 1912 का ऐतिहासिक महत्व क्या था? तो राजधानी का कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरण था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अनुशीलन समिति संबंधित है तो वी डी सावरकर से है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किस गवर्नर जनरल ने 1911 में भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित घोषणा की? तो लॉर्ड हार्डिंग ने किया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अल हिलाल, अल हिलाल समाचार पत्र किसके द्वारा राष्ट्रीयता के प्रचार के लिए शुरू किया गया था? तो अबुल कलाम आजाद के द्वारा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, पंजाब केसरी का खिताब किसको दिया गया? तो लाला लाजपत राय को दिया गया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? तो 1907 में हुआ था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, मुस्लिम लीग की स्थापना का जो श्रेय दिया जाता है वो किसको दिया जाता है? तो सलीम, सलीमुल्लाह को दिया जाता है मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय, ठीक है साथियों। आगे सवाल है, महाराष्ट्र में गणपति उत्सव आरंभ करने का श्रेय किसको प्राप्त होता है? तो बाल गंगाधर तिलक को प्राप्त होता है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था, तो स्वदेशी आंदोलन जो शुरू किया गया था साथियों वो किसके द्वारा किया गया था? तो बंगाल विभाजन के विरोध के रूप में स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था। आगे सवाल है साथियों, बंगाल विभाजन के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। साथियों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है बंगाल विभाजन 1905 के पीछे ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य क्या था? तो बंगाल में बढ़ते हुए राष्ट्रवाद को दबाना, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, कांग्रेस लिंग समझौता, लखनऊ समझौता 1916 का दूरगामी परिणाम क्या हुआ था? तो भारत का विभाजन तथा पाकिस्तान का निर्माण। आगे सवाल है, 1907 में हुए कांग्रेस के उदारवादी व अग्रवादी नेताओं के बीच संघर्ष एवं मतभेद का क्या कारण था? तो राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव, करेक्ट, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो डॉक्टर रास बिहारी घोष ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, अनुशीलन समिति थी तो कौन थी? एक क्रांतिकारी संगठन थी, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन ना हो तो लोगों द्वारा प्रेरित था, ना ही गठ द्वारा सोचा गया, योजनाबद्ध किया गया? तो लाला लाजपत राय ने यह बात बताई थी। आगे सवाल है साथियों, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो अरविंद घोष ने किया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, बंगाल 1905 में विभाजन हुआ जिसके विरोध फलस्वरूप पुनः एकीकृत हुआ 1911 में, ठीक है। आगे सवाल है, एक ने युद्ध के समय भारत की रक्षा के कानून के प्रावधानों को जिले 1915 में पंजाब से गादर के विरुद्ध इस्तेमाल किया गया, शांति के समय भी जारी रखना चाह चाहा था, तो यह कौन था? तो लॉर्ड हार्डिंग था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, 1906 में मिंटी से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की थी, तो क्या की थी कि मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन वर्ग। आगे सवाल है साथियों, बंगाल का विभाजन जो हुआ था वो कब हुआ था? तो 15 अक्टूबर 1905 को हुआ था बंगाल का विभाजन। आगे सवाल है साथियों, कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित है? गरम दल से संबंधित कौन सा नेता है साथियों? तो अरविंद घोष करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, किस नेता ने 1906 में कोलकाता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो दादा भाई नौरोजी करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन गरमपंथी के प्रावधान आया 1906 के बाद आया, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, 1908 में बंगा बाल गंगाधर तिलक को जेल हुई तो कितने वर्ष का हुआ? तो छह वर्ष का हुआ, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, बिहार बंगाल से अलग कब हुआ था? तो 1912 में हुआ था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों कि बिहार बंगाल से अलग कब हुआ था, तो 1912 में करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक नए चरण के आरंभ का घोतक था, क्योंकि इसने देश के सामने स्वशासन सेल्फ गवर्नमेंट की एक ठोस योजना रखी थी, ठीक है। आगे सवाल है, गदर पार्टी का स्थापना हुई किस वर्ष हुआ था? तो 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई। आगे सवाल है साथियों, किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किया था? तो नवाब सलीमुल्लाह खान ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, गदर क्रांति छिड़ने का सबसे जो महत्वपूर्ण कारण था वो क्या था? तो प्रथम विश्व युद्ध का शुरू होना करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी राजनीतिक शक्ति का सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर सकते हैं? तो कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, बारीन्द्र कुमार घोष क्रियाकलापों में एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया, तो अनु, अनुशीलन समिति करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरुद्ध अनुनय, विनय और विरोध की राजनीति का दोष लगाया? तो बंगाल गंगाधर तिलक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत बना वंदे मातरम? तो स्वदेशी आंदोलन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, आतिवादियों व उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्प कौन सा था? तो एनी बेसेंट था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसे भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को जाना जाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट सवाल है साथियों, सवाल है 1915 से 16 में दो होम रूल लीग आरंभ की गई, वह नेतृत्व किसका था? तो तिलक व एनी बेसेंट का। किसका था? तिलक व एनी बेसेंट। आगे सवाल है, राष्ट्रीय आंदोलन की अवधि में जिसका घटना ने, जिस घटना ने मतभेद, विजय, विजय एवं अंततः देश की विभाजन कराया था, वो कौन सा विधानसभा था साथियों? तो विधानसभा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों में स्थानांतरण स्थानों का आरक्षण था। ठीक है, आगे सवाल है साथियों, अभिनव भारत अंग्रेज विरोधी संगठन स्थापना जो की गई थी वो किसने किया था? तो वी डी सावरकर ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा? तो सरोजिनी नायडू करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, लाल बाल पाल त्रिकुट का कौन सा व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? तो लाला लाजपत राय करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग का प्रथम जो अध्यक्ष था वो आगा खां था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया था? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, कामागाठ मारू जो है साथियों वह क्या था? तो कनाडा की यात्रा पर एक निकाला एक जहाज था। आगे सवाल है साथियों, कांग्रेस की प्रार्थना और याचिका की नीति अंतोगत्वा समाप्त हो गई, तो बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में समाप्त हो गया, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूरत की फूट 1907 के बाद कांग्रेस किसके हाथ में आया था? तो नरम दल वालों के हाथ में आ गया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, आगे सवाल है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल है, राष्ट्रीय शोक दिवस मनाया गया। तो राष्ट्रीय शोक दिवस जो मनाया जाता है साथियों, वो किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? जिस तरह हम लोग 26 जनवरी मनाते हैं देश आज़ादी के फलस्वरूप, ठीक है, तो उसी तरह जो राष्ट्रीय शोक दिवस जो मनाया जाता है वो बंगाल विभाजन लागू होने के दिन ही मनाया जाता है राष्ट्रीय शोक दिवस, ठीक है। आगे सवाल की ओर बढ़ते हैं साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल है, Shrimati Annie Besant, Shrimati Annie Besant Congress की अध्यक्ष कब निर्वाचन हुई? तो कोलकाता अधिवेशन 1907 में हुई, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, किसने कहा था तिलक भारतीय अशांति के जनक? तो वी चिरोल को करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया? तो 1908 में किया गया, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया? तो 1911 में रद्द कर दिया, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, अलीपुर बम कांड में अरविंद घोष का बचाव किस वकील ने किया था? तो सी आर दास ने किया था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच किसने समझौता किया? तो एनी बेसेंट ने समझौता किया, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है, किस एक ने 1916 में लखनऊ में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में अध्यक्षता की थी? तो अंबिका चरण एसी मजूमदार करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में 16 अक्टूबर 1905 में किसके लिए प्रसिद्ध है? तो एक दिन आधिकारिक रूप में बंग भंग बंगाल विभाजन लागू हुआ था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, वह कौन सा था जो काकोरी षड्यंत्र कांड में फांसी की सजा में बच गया था? तो चंद्रशेखर आजाद बच गया था। आगे सवाल है साथियों, किसने विदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था? तो सैयद हैदर रजा ने किया था दिल्ली में, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, स्वदेशी आंदोलन 1905 से 8 के आरंभ का तालिक कारण जो था वो क्या था? तो लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल विभाजन करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, सवाल है प्रथम महाविश्व युद्ध सॉरी प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अनंत सॉरी अंतिम सरकार बनी थी? अंतिम सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे। तो कहाँ का था साथियों? तो यह बात अफगानिस्तान का है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल है साथियों कि 1904 के क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था, तो महाराष्ट्र में किया गया था, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, राम प्रसाद बिस्मिल्ला, रोशन सिंह और राजेंद्र लाहिड़ी के बीच में जो क्या समानता थी साथियों, समानता क्या थी? तो वे काकोरी षड्यंत्र मामले से संबंधित थे, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है कि किस कारगाह में पंडित राम प्रसाद बिस्मिल्ला को फांसी दी गई थी? तो गोरखपुर में दिया गया था। ये इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों, कहाँ दिया गया था? तो गोरखपुर में दिया गया था। तो साथियों यह नरमपंथी उग्रवादी चरण 1905 से 1917 का टोटल जो सवाल था वह सवाल था साथियों इक्यानवे, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। आपने वीडियो अंत तक देखा और दोस्तों को शेयर किया, थैंक्स, ठीक है। कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत। और बेसिक बातें साथियों कि आप टेलीग्राम में जरूर से जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है।